अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे crispy fried chicken strips. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। इफ्तार के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। बाहर से ये क्रिस्पी होती है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी होती है। तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले चिकन का मैरिनेशन बना लेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के हिसाब से। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। पाव चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ आधा चम्मच काली मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच garam masala powder ऐड करेंगे और एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे। दो चम्मच ताज़ा गाढ़ा दही ऐड कर लेंगे। अगर आपका दही पतला है तो छन्नी में रखकर इसका पानी निकाल कर और फिर यूज़ कर लीजिए। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, सारे लम्ब्स मसाले के दही के निकल जाए जब तक। मैं यहाँ पर थोड़ा सा red food colour ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो स्किप कर सकते हो। और आधे नींबू का रस इसमें ऐड कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटी ये chicken strips बनकर तैयार होती है, तो ज़रूर इसे try कीजिएगा। फिर से एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए देखिए हमारे मसाले की। तो थिक सा मसाला हमारा रेडी है। अब चिकन लिया है 200 gram boneless chicken लेकर देखिए इस तरह से लंबी लंबी स्ट्रिप्स मैंने कट कर ली है। ब्रेस्ट पीस लिया था। अब ये सारा चिकन हमारे मैरिनेशन में ऐड कर लेंगे और हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे। बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जिससे कि सारे स्ट्रिप्स पर मसाला अच्छी तरह से लग जाए और कवर करके इसे आधे घंटे के लिए रख लेंगे। अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो आधा कप मैंने यहाँ पर प्लेन मैदा लिया है, इसमें आधा टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड किया है और थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच काली मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे और एक चम्मच chaat masala powder ऐड करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी जो कोटिंग है वो फीकी ना लगे। दो अंडे लिए हैं और इसी में थोड़ा सा मैंने रेड चिली पाउडर और नमक ऐड किया है। अच्छी तरह से फेंट लेंगे अंडों को, मिर्च और नमक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए जब तक फेंट लेंगे। और आधा कप ब्रेड क्रम्ब है जिसमें आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है और मिक्स कर लेंगे इसे भी। इससे हमारी चिकन की कोटिंग का बहुत अच्छा सा कलर आएगा। तो जो स्ट्रिप्स हमने मैरिनेट करके रखा है पहले इसे इस तरह से देखिए मैदे में अच्छी तरह से हम कवर कर लेंगे।
और जो एक्स्ट्रा रहेगा उसे झाड़ लेंगे इस तरह से। फिर अंडे में डिप करेंगे, अच्छी तरह से अंडा लगा लेंगे इस पर। उसके बाद इसे ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेंगे। अच्छी तरह से हर तरफ ब्रेड क्रम्स लग जाए इस पर, इस तरह से कोट करेंगे। और देखिए इसी तरह से हमें सारे स्ट्रिप्स रेडी कर लेने हैं और इसी पॉइंट पर इसे फ्रीज़ भी किया जा सकता है। पहले एक प्लेट में अलग-अलग करके इसे थोड़ी-थोड़ी जगह की दूरी पर रखकर सेट कर लीजिए फ्रिज में, फ्रीज़र में। उसके बाद इसे जिपलॉक बैग में रखकर स्टोर कर सकते हैं। अब फ्राई करने के लिए ऑयल को मीडियम हॉट गरम किया है और इसमें एक एक करके इस तरह से देखिए जितनी भी आ जाए उतनी स्ट्रिप्स ऐड करेंगे, ओवर क्राउड नहीं करेंगे। और दो मिनट तक इसे एक तरफ से ऐसे ही पकने देंगे। उसके बाद इसे टर्न करेंगे, नहीं तो जो कोटिंग है वो सारी हट सकती है इस पर से। तो मैंने ज़्यादा बड़ी स्ट्रिप्स जो कट की थी वो देखिए इस तरह से थोड़ी-थोड़ी सी शेप उसकी बिगड़ गई है। तो आप जब भी ये बनाएं तो आप मीडियम साइज़ की स्ट्रिप्स को कट कर लीजिए। तो देखिए अलट पलट के अच्छी तरह से मैंने इसे फ्राई कर लिया है। अब सेकंड बैच में मैंने मीडियम साइज़ की स्ट्रिप्स ऐड की है। तो याद रहे कि फ्राई करते वक्त हमारी फ्लेम मीडियम होना चाहिए, ज़्यादा फास्ट फ्लेम पर नहीं फ्राई करेंगे। तो देखिए सेकंड बैच की जो हमारी स्ट्रिप्स है वो बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हुई है। तो रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, thanks for watching.